तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ, मैंने पहले वाले वीडियो में कवर कर दिया है क्लोराइड और आयरन का लिमिट टेस्ट। तो इसमें हम बात करेंगे लिमिट टेस्ट ऑफ sulphate. तो sulphate आयरन हमें कहीं से भी मिल जाएगा, like S two S O four या फिर किसी का भी sulphate आयन ले लो। तो हमने ले लिया sulphate आयन, तो ठीक है, sulphate आयन के साथ हमें क्या रिएक्ट करवाना है, B A C L two. तो मैं आपको बता देता हूँ B A C L two को पहले कहते क्या है और इसमें B A C L two लिया क्यों गया है। तो उसके साथ आपको एक dilute S two S C L रखना पड़ेगा, ठीक है। तो B A C L two का जो नाम है वो है आपका barium sulphate reagent. I hope यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बेरियम sulphate रीएजेंट। अब इसमें थोड़ा सा ट्रिकी है ये, क्योंकि इसका ये है B A C L two barium chloride, पर इसको कहते हैं बेरियम sulphate रीएजेंट। अब क्यों कहते हैं इसमें बेरियम sulphate रीएजेंट, इसको कहते क्यों हैं? तो ये जो B A C L two है, तो ये मान लो B A C L two contain करता है K two S O four contain करता है, प्लस जो अल्कोहल होता है वो भी कंटेन करता है ये, इसलिए इसका नाम रखा गया, मतलब इसको कहा जाता है बेरियम sulphate रीएजेंट, क्योंकि इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, के टू एस ओ फोर और अल्कोहल भी प्रेजेंट होता है। के टू एस ओ फोर क्या करता है, जो भी आपका टेस्ट सॉल्यूशन है, जो उसमें आ, जितना भी सॉल्यूशन होगा उसमें क्या प्रोवाइड करेगा, सेंसिटिविटी प्रोवाइड करेगा, ताकि जो भी मॉलिक्यूल्स है वो अच्छे से डिसोसिएट हो जाए और sulphate आयन के साथ इजीली बॉन्ड बना पाए, ठीक है। और अल्कोहल क्या करता है, जो आपका सैचुरेशन होता है उसको ठीक करके रखता है, मतलब प्रिवेंट करता है उनको बनने से, ताकि ये आ, अच्छे से डिज़ोल्व हो पाए और आपस से रिएक्ट कर पाए एस ओ फोर से और इसका टेस्ट सक्सेसफुल हो पाए। तो सिंपल ही है, sulphate आयन किससे रिएक्ट करेगा, बी ए टू प्लस होता है और क्लोराइड नेगेटिव होता है, तो B A S O four बन जाएगा, ठीक है। और जो और, और जो आपका क्लोरीन था वो बाहर रह जाएगा सोल्यूबल आयन के फॉर्म में। तो बस इतना ही था।